नमस्कार आप देख रहे हैं अभिवक्ति इंडिया नीज रस्टर में मौझूद हैं उतरप्रदेश के घाजीपूर जनपद ने आज जो युवा हाज हमारे साथ है जिसका नाम शेख है इंदिनों सोचल मीडिया पर बहुत तेजी से इनकी वीडियो वाइरल हो रही थी असपास इलाखों में गंगा नदी के जलस्तर इतना बढ़ा कि गाउं में पानी घुज गया लोग काफी परशान थे जिस समय गंगा नदी उफान पर थी उसी समय ये शेखा इस्टंड कर रहे थे आप जो रेलकम रोड बिरिज बना उससे आप च्छलांग लगा दिया जी यह जी डर नहीं लगा थी नहीं हमारा जैसे कि मन में कभी से चल रहा था चर पांच महीने से कि हम कभी बनाएंगे फूल पर ते अगर पानी बढ़ा गंगा मईय का तो वहीं मतलब बनाए रिल रिल अच्छा दल लगा मतलब हम बढ़े की गंगा नदी तो हम उपर से वाराज अरमी का मतलब नोकरी पाएं नहीं था परिवार पड़ी नहीं पाएं पड़ नहीं सके मामला दूसरा सेना में जाने का शौकता जोश जुनून था और होसला था कि देश की सेवा करना है ऐसा जुनून इनके अंदर था लेकिन हाइट कम होने के कारण यह पढ़ नहीं से के परिवार की आर्थी किस्तिती काफी कमजोर थी इसलिए आपकी पढ़ाई लिखाई नहीं हुए लेकिन जोश जुनून जजबा है मतलब आप में जीव या जोश जजबा है हमारे अंदर हम मतलब देश का सेवा करेंगे आप सेना में नहीं जा सके आपकी हाइट कम है तो क्या मतलब लोगों से कहना जैसे आपका इस्टेंड कर रहे थे अगर कोई दूसरा आपकी द नया करकर दिखाएं हम लोगों को लेकिन यह सब मतलब गलत है गलत काम है यह सब जो इस्टन्ट जो रील बनाना है रेलवे ट्रैक पर जैसे ओवर ब्रीज हुआ मतलब आप लोगों से क्या कहना चाहते हैं कि आपकी देखा देखी कोई आउड़ना कूदने लगे तो जी नहीं तो हम कहना चाहेंगे गाजीपूर के लोगों से कि भाया हमारे देखा देखी आप ऐसा सब रील ना बनाएं का ज़ाना को वह सकता है जनको खतरा भी हो सकता है इनका कहना है वह जाज Wonderful कर नौजवान आपकी देखी देखा कोई आउर बनाता है को जाती है उसलिए उस समय में गवाजीपूर के परशासन को बड़ी चुनवती का सामना करना करना पड़ सकता है earthly जिस तरफ से उफान पे जलस्ता लगातार बढ़वा आप बढ़ती हुई गंगा नदी में चलांग लगा दिया क्या डरोर नहीं लगा यह कौन मतलब कोई उक्सा नहीं न दिया आपको यह को शर्त लग गई हो कि आपको कुदना है तो इतना पैसा देंगे हमारा मन में चल रहा है का दिनों से कि हम रिल बनाएंगे तो है बंगया तो बन गया तो कौन वीडियो रेकार्ड कर रहा था तो रिकार्ड हमारे मित्र कर रहेते तो नहीं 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 को हमारे उपर विश्वास था कि हम वह काम कर लेंगे निकल जाएंगे उसमें से तैरना भी बहुत अच्छा आता है जी विए तो आप उस पर लटके वुए थे तो कुछ लोग चिला रहे होंगे मत करो इसा कुछ ऐसा आवाज भी लगाएं आसपास के लोग कह रहे हैं यह सब गलत है काम गलत है उपार आजाएए अब हम क्या उदर से सुनाई भी नहीं दे रहा था लगभग हमी से तूस है और रेल कम रोड ब्रिज जो बनना लगभग दूरी सौ मींटर लगभग हो आवाज आजा नहीं पाएगी यह लोग पे और हमी दू कोजते आपने लोग जाते हैं कितने लोग कुद यते तुम्हारी गलती से हमारी चली जाती अभी तो इसलिए प्रशासन ने भी एक्षान लिया इनको हिदायत दिया कि नेक्स टाइम ऐसा नहीं किया जाए इसलिए कि आया दिन रहे हैं लोग बड़ी बड़ी घटनाएं हो जा रहे हैं और साथ में खुछ लोगों को भी ले जा र बन रही है ऐसे जो आए टेल डेल वे में तमाम एसी लाइफ लाइन कहीं जाती रेलवे की ट्रैक को तो लाइफ लाइफ लाइन की वज़या से और जिसे उसमें लोग पत्थर रख दे रहा है कुछ पट्रीयों के साथ छिडशाल करते रहे हैं तो ऐसा नहीं करना चाहिए लेकिन यह कुछ नहीं कर रहे थी यह स्टेंड कर रहे थे गंगा नदी में तो चलिए आज हमने इनसे मिलाया और इसको हम भी यह करना चाहते हैं कि नेक्स टाइम ऐसा मत करिएगा नहीं तो आपके साथ साथ प्रशासन भी एक्षन मिलेगा और परिवार को जो दुख होगा करते हैं यहीं पर चोटा सा दुकान को नाता है अब इसे मतलब जब जुनून ता सेना में जाने के बाद वसके कैसे जैसे हो नहीं पाया माली जैक हरका जैसे घ्रह बेसावार्स और ये तकम हा है शोचे कि पापा भी हरं भी अवश्बंस में करें थोड़ा सी लेकिन थोड़ा सा दूप का भी बातिया रिएकिंशत कि यह आजिए लड़के लोग हैरोज अपना ही मन का करते हैं दीता जी माता जी यह सब की बात नहीं मानते हैं लेकिन फिर भी ऐस होसला है के हम जाके कर रहे चाहिए कर मैना किये हैं हम मना किये थे कि नहीं मत जाओ वो सब काम गलत है गलत है मना कि यह थे फिर भी मानलो कि मने उसके पास जुनून था और जुनून के लिए अपने मने मने काबू से बाहर होकर भी चला गया हमको बाद में हमको मने बहुत मने पस्तावा हुआ इसलिए क्यों आप इनको सेना में जाने का शोग था हमको हम लोग इनको पढ़ा रहे थैं बढ़ाते बढ़ाते मटी उसको पढ़ाने नहीं पाया यह तो मालो इधर उधर घूम रहा था अपने से ही काम सुरू कर दिया और सीख भी लिया और बहुत अच्छे काटते हैं दो तिन गाओं का अदमी आता है यहीं पर कटवाता है सब्सक्राइब करते हैं पिता जी भी हिदायत दे रहें कि नेक्स टाइम ऐसी आप घटना नहीं करेंगे शौक के चकर में अपनी जान में डालेंगे उसके बाद परिवार का क्या होगा कुछ अनुहनी हो गई तो ज्यादा अधिकत हो जाएगी जी विया तो इसा आप नेक्स टाइम ना हो तो चलिए हमने इनसे बात चीत के नेक्स वीडियो के साथ पर मिलेंगे धन्यवाद